कि नमस्कार आप देख रहे हैं एश्या न्यूस जंडिया नहीं की तसे जैसा कि आप जानते हैं कि पुरे देश और दुनिया को कोरोना संक्रमन ने तबाह करके रख दिया है पिछले एक सालों से नजाने कितने लोगों की जान गई और कितने लोग इस संक्रमन से ग्रसत हुए ऐसी ही में सरकार के द्वारा कुछ गाइडलाइन्स जारी किये गए हैं कोरोना गाइडलाइन्स जिसके नियमों में मास्क लगाना अनिवार रहे हैं में राची के मुरबादे स्थित जाने वाने पार्क औक्सीजन पार्क में आई हूँ और यहां आज मैं आपको दिखाऊंगी कि कैसे लोग जो है घूमने तो आही रहे हैं भीड इकठा करी रहे हैं कोरोना संक्रमन की गाइडलाइन सी किस तरह से धर्जिया उरा रहे हैं यह आज मैं आपको दिखाऊंगी लोग यहां आ रहे हैं और भीड में एक साथ बहुत साही लोग घूमरें लेकिन कई लोगों ने मास्क नहीं पहना है यह राची के पार किस्थी चलिए देखते हैं क्या है इन लोगों के बहाने मास्क ना पहनने के लेकिन आपने आपको पता लेकिन आप किस तरह से पालन कर रही है को रोना गाइडलाइन का किस तरह से आप पालन कर रही है हम लोग सोचल डिस्टेंसिंग में भी त्यूशन में भी देखा अपने हमारे साथ थी जो लड़कियां थी इन्होंने मास्क नहीं पहने थे आपको दिखाएंगे क्या नए मास्क नहीं बहाने होंगे मास्क ना पहनने के तो एक आपने पहना आपने देखा और बाकी एक मास्क यह लोves को वाहां पर सारे लोगों को जाज करके भेजा जाता है यहां पर फिजन पार घूमने आए हैं तो आपको बता है अभी कोड़ोना कोविट चल रहा है है ऐसे में गाइडलाइन दिये कहा है कि मास्क लगाने हैं आपने मास्क पाणा है कोविट में भूम तो यह तो जाएंगे तेल लेने अबर आपको अपने साथ अपनी फैमिली के कोई चिंता नहीं है कि आपको लगा तो फैमिली के क्या चिंता रहेगा और इनका बहाना था की तेल लेने जाए लो इन्हें कि उन्से कोई फर्क नहीं पड़ता है अपने मास्क पहना था अभी हमें देखकर आप मास्क लगा रही हैं कैसे बचेंगे आप कोरोना से आपका खुछ नहीं कहना चाहती है आपके साथ बच्चे भी और अपने मास्क नहीं लगाया है अपने इनके पास कोई जवाब नहीं है ऐसे ही यहाँ पर हम लोगों से जान रहे हैं तो खुछ लोग बहाना दे रहे हैं और किनी के पास जवाब तक नहीं है क्योंके मालूम है कि वहub take- Heidi के वज़ा से संक्रमन फ्रार सकता है और एक व्यक्ती से लोगसंख्रमित होते यह आपको अच्छे से हैं स्पार्ट का और गूंना ऑपको दिखवाते हैं कि कि सब्सक्राइब की सब्सक्राइब कि किस तरह से धजिया कुरोना संक्रावन चल रहा है आपने किसी ने भी मास्क यहां से आप पालन करते हैं को वंघ्राइड पर अपर जगह झाली था ज्यादा यहां पर क्राउड नहीं है तो इसलिए हम यहां पर मास्ट खोलेते हैं ऐसे जहां पर क्राउड रहता है वहां पर मास्ट पहान के आते हैं देखा अपने एक और नया बहाना एक और नहीं बात इनका कहना है कि फोटोस खिचवा रहे थे जम मैंने कहा कि फोटोस नहीं खिचवा रहे थे तो ये कहते कि वीडियो बना रहे थे पर आपने देखा कि सड़क पर ये किस तरह से चल रही थी इनका क्राउड नहीं था पर ख लेकिन तैयारी कोरोना संक्रमन को लेकर ऐसी दिख नहीं रही है लोग बेख़ुफ बिना मास्क के घूम रहे हैं इन्हें बताना होगा कि कोरोना संक्रमन अभी तक खतम नहीं हुआ आप लोग यहां पार्क में बच्चों के साथ गूमने के लिए आई हैं आपको पता है कि अभी तो कोरोना संक्रमन खतम हुआ नहीं है आप पैसे जा रही है मेडिया वाले जादा बनिये मत मास्क लगा रहे हैं यह एक और दलील एक और बहाना देख सकते हैं आप कि परिवार के साथ बच्चों के साथ यहां आई है और सवाल पूछने पर हमें ही कह रही है कि मीडिया वाले जादा बनिये मत जादा सवाल मत करिए इन्हें लग रहे है कि मैं इनसे सवाल कर रही हूं पर यह सवाल इनके लिए है क्यूंकि कोरोना संक्रमन अभी तक खतम नहीं हुआ है और तीसरी लहर आने वाली एसे में इस सवाल पूछा जा रहा है खेर अभी इन्होंने मास्क लगाई लिया है भगवान करें कि ऐसे ही कोई मीडिया वाले आये और इनकी आखों को खोले ताकि अगली बार के लिए यह लोग मास्क लगाए ताकि जादा से जादा लोगों को बचा कर रहे हैं तो देखा अब यह जागरुक हो चुके हैं और शायद अभी के बाद से इन्हें पता हो कि भी वाले स्थान पर लुक में घुमेंगे मीडिया ली हमारी मदद कर रही है हम उसके लिए उनके तहे दिल से धन्यवाद देते हैं देखा आपने कि यहां पर जो है अब हमने यहां अक्सीजन पार्क में अलग-अलग लोगों से आपको मिलवाया अलग-अलग लोगों से सवाल किये और उनसे हमने जवाब भी पूछे कि अभी कोरोना संक्रमन खतम नही हो रहा है तो यहां हमें जवाब में मिला तो केवल बहाना और दलीले यहां तक कि हमारे ही उपर सवाल कर दिये गए कि आप जादा बनिये मत क्योंकि हम अपना काम कर रहे हैं तो आपके लिए भी यह बात कहना चाहूंगी कि कोरोना संक्रमन अभी तक खतम नहीं हुआ है ख अधिए